गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम Science में चैप्टर नंबर थ्री में अब नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे और वो है परमाणु क्या होते हैं, एटम किसे कहते हैं, ठीक है। एटम जो होता है परमाणु, वो बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं, ठीक है। ये इतने छोटे होते हैं कि हमें हमारी आँखों से ये नहीं दिख सकते, ठीक है। और जो परमाणु होते हैं उनको अगर हम मान लीजिए एक के ऊपर एक रखते भी जाएँ तो एक कागज इतनी पतली शीट बनेगी, ठीक है, परत बनेगी। सोचिए वो भी बहुत कठिनाई से, ये कितने छोटे होते हैं, बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं। लेकिन बिना परमाणुओं के इस पूरे संसार में कोई भी पदार्थ जो है उसका अस्तित्व नहीं है, ठीक है। इसलिए जितने भी प्रकार के पदार्थ, मैटर इस पूरे वर्ल्ड में है, वो सब की जो बेसिक यूनिट है, रचनात्मक इकाई है, वो क्या है? परमाणु है, ठीक है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, ठीक है, अगर हम कोई घर बनाते हैं, ठीक है, तो घर बनाने के लिए हमें बहुत सारा सामान चाहिए होता है, ठीक है। लेकिन उसमें से सबसे जो, जो सबसे जो इम्पोर्टेंट सामान होता है वो होता है हमारे ब्रिक्स, ईंट, है ना। अगर वो ईंट हमारे पास न रहे तो फिर क्या है, घर के इस काम का सीमेंट बालू सब रखा रह जाएगा। इसीलिए हम कहते हैं कि जो एक मकान होता है, एक बिल्डिंग होती है, वो ईंटों से बनती है। ईंट के ऊपर ईंट रखते जाते हैं एक के बाद एक के बाद एक, तो हमें एक दीवार बनती है, फिर उससे एक मकान बनता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि किसी भी घर की एक बेसिक यूनिट जो है वो ईंट है। ऐसे ही हमारा शरीर है, ठीक है, जो भी जीव जंतु होते हैं, आपने पढ़ा है कोशिका के बारे में, ठीक है। सभी जीव जंतु है ना, जितने भी जीव जंतु इस हमारे विश्व में है, सभी जो है कोशिका से मिलके बने हैं। जब एक कोशिका होती है, ठीक है, एक कोशिका से दो कोशिका आपस में मिलती हैं, दो से फिर तीन मिलती हैं, तीन से चार, चार से पांच, ऐसे करते करते जब बहुत सारी कोशिकाएँ आपस में मिलती हैं तो क्या होता है, उत्तक बनता है, उत्तक से अंग बनता है, उत्तक को इंग्लिश में टिश्यू कहते हैं, ठीक है। अंग मतलब ऑर्गन, ऑर्गन से फिर ऑर्गन सिस्टम, इस तरह से पूरे एक जीव की या जंतु की जो भी ऑर्गेनिज्म है उनकी बॉडी बनती है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि हर लिविंग ऑर्गेनिज्म की जो बेसिक यूनिट है, जिसके बिना उसका अस्तित्व पॉसिबल ही नहीं है, जिसकी वजह से ही वो बना है, वो कोशिका है, सेल है, ठीक है।
तो ठीक उसी प्रकार से हमारे विश्व की सभी चीज़ें, ठीक है, सभी चीज़ें इसी परमाणु से बनी है, ठीक है, इसके बिना कोई भी चीज़ पॉसिबल नहीं है, ठीक है। मैंने पहले भी आपको बताया था कि जो परमाणु की त्रिज्या होती है उसको हम नैनोमीटर में नापते हैं, और आप ये याद रखिएगा कि एक नैनोमीटर में जो है ten to the power minus nine metre होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा, भविष्य में सवाल ववाल लगाने में बहुत काम आता है, ठीक है। और ठीक इसका उल्टा जो है एक मीटर में ten to the power nine nanometre, ठीक है। आपको जो सुविधा लगे आप उसको अपने दिमाग में बैठा सकते हैं, ठीक है। अब आपके बुक में लिखा है कि परमाणु का आकार इतना सूक्ष्म, सूक्ष्म मतलब इतना ज्यादा छोटा होता है कि उसको हम नेग्लिजिबल ना मानकर चल सकते हैं, ठीक है। पर इसका मतलब ये नहीं कि हम इसके बारे में पढ़ें ना, क्यों नहीं इसके बारे में पढ़ें, क्योंकि हमारा पूरा विश्व क्या है, परमाणुओं से बना है, जो कि मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। भले ही हम इनको देख नहीं सकते हैं, है ना, लेकिन या छू नहीं सकते हैं, लेकिन ये हर जगह विद्यमान है, हर जगह पाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन इतनी सारी टेक्निक्स अब आ गई हैं, इतने ज़्यादा अच्छे हाईटेक इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप और ये सब टेक्निक्स और टूल्स आ गई हैं, जिससे कि अब हम Atoms को, परमाणुओं को बहुत ही स्पष्ट रूप से देख सकते हैं, ठीक है। अब जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, मैंने जैसे बताया ना कि दुनिया की हर चीज़ जो है किससे बनी हुई है, परमाणुओं से। अब ये आप क्यूब देख रहे हैं, ठीक है, ये कैसे इतना बड़ा बन गया, ये देखिए, एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक, इतने सारे परमाणु जब एक साथ इकट्ठा हुए तो क्या बन गया, क्यूब, ठीक है। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर देखिए जो पेंसिल है, इसकी जो ये ऊपर की जो शार्प नोक होती है ना, उसमें देखिए उसको जब आप तोड़ देंगे, है ना, और तोड़ के उसको अच्छे से मसल देंगे तो वो पाउडर बन जाती है। और देखिए इस तरह से कुछ दिखता है ना वो पाउडर, यानी कि ये जो पाउडर के ये जो कण है, चूरा है उसका, ठीक है, वो उसको जब हम एक के ऊपर एक के ऊपर एक जब जोड़ते हैं सब इकट्ठा, एक कंबाइन करते हैं, तो हमें ये नुकीली पेंसिल की जो है नोक मिलती है, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि जो एटम कितना छोटा होता है और कितने Molecules एटम के होते होंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख लीजिए कि जैसे आपने पानी लिया है, ठीक है, एक चम्मच पानी में, ध्यान देना बच्चों, सिर्फ एक चम्मच पानी में 600 बिलियन ट्रिलियन वाटर मॉलिक्यूल होते हैं। अगर आपको 600 बिलियन ट्रिलियन नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ संख्या दी हुई है, ठीक है, इस संख्या को आप काउंट कर लीजिए, जितने जीरो हैं और सिक्स, यानी कि एक चम्मच पानी में इतने ज्यादा पानी के Molecules होते हैं, मतलब इतने एच टू ओ होते हैं, ठीक है।
एक चम्मच पानी में इतने एच होते हैं, सोच लीजिए। तो एक गिलास पानी में कितने एच होंगे, आप ऐसी कल्पना भी नहीं कर सकते। ये Atoms इतने ज़्यादा छोटे होते हैं, ठीक है? अब तो समझ में आ गया सबको। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, विभिन्न तत्वों के परमाणुओं के आधुनिक प्रतीक क्या है, ठीक है? अब जैसे आधुनिक प्रतीक है ना, ये क्या होता है? अब जैसे मान लीजिए हमारे इंडिया में जो है आ, <clears throat> क्या कहते हैं उसको, कोई आता है गेस्ट हमारे यहाँ यूपी साइड में, तो हम क्या कहते हैं, प्रणाम बोलते हैं, ठीक है? इंग्लिश में क्या बोलते हैं, हेलो, हाय, ठीक है? उर्दू में क्या बोलते हैं, अस्सलाम वालेकुम, है ना? और ऐसे ही हाँ, पंजाबी में क्या बोलते हैं, सत श्री अकाल, ठीक है? ऐसे ही आप देखेंगे कि अलग-अलग जगह पे सिर्फ यही नमस्ते को जो है या जो ग्रीट करते हैं, किसी से मिल, किसी से जब हम मिलते हैं तो उसको जब हम ग्रीट करते हैं तो अलग-अलग तरीके से उसको जो है बोला जाता है, ठीक है? कहीं नमस्ते, कहीं प्रणाम, कहीं हेलो, कहीं हाय, कहीं सत श्री अकाल, कहीं आदाब, कुछ भी, है ना? इस तरह से आप देख रहे हैं कि सिर्फ हमारे इंडिया में ही इतने अभी इतने ही में ही आपको नमस्ते के बहुत सारे सब्स्टिट्यूट्स मिल गए। इस तरह से हमारी दुनिया बहुत बड़ी है, बहुत सारे लोग रहते हैं, बहुत सारे कल्चर्स रहते हैं, अलग-अलग प्रकार की भाषाएं बोली जाती हैं, ठीक है? कोई कहीं की भाषा बोलता है, कोई कहीं की। अब हम साउथ की भाषा जैसे तमिल है, हमें तमिल नहीं आती तो हम तमिल नहीं समझ पाएंगे, है ना? बंगाली हमें नहीं आती तो बंगाली नहीं समझ समझ पाएंगे। तो इस तरह से अगर मान लीजिए आपको मैं आप कहीं यहाँ से विदेश में गए, ठीक है, जहाँ पे आप इट, इटली में गए, ठीक है, वहाँ पे जो इटलियन भाषा है वो बोली जा रही है और आपको वहाँ पे आम चाहिए, है ना, मैंगो, तो आपको तो भाषा आती नहीं है, तो फिर आप कैसे आम खरीद सकते हैं? नहीं खरीद सकते हैं ना। इसलिए इन सब कंफ्यूजन को दूर करने के लिए ना जो एक सोसाइटी बनाई गई, ठीक है, उस सोसाइटी का नाम रखा गया International Union of Pure and Applied Chemistry, ठीक है। इंटरनेशनल को आई, यूनियन को U, of pure and applied chemistry, ठीक है। मैं यहाँ पे इसका नाम लिख दे रही हूँ। ये सोसाइटी इसलिए बनाई गई क्योंकि जैसे जैसे जो तत्व खोजे जा रहे थे, ठीक है, जो भी तत्व होते हैं जब वो खोजे जा, जा रहे थे तो उनका नाम रखना पड़ता है। जब भी कोई बच्चा पैदा हो तो उसका नाम रखते हैं ना, हर चीज का नाम रखते हैं ताकि उसे पहचाना जा सके कहीं से भी। वैसे जब तत्व खोजे जा रहे थे और तो उनका नाम रखा जा रहा था ताकि उन्हें पहचाना जा सके, ठीक है। अब अलग-अलग देशों से कहीं कॉपर जो है कहीं साइप्रस से निकल रहा है तो आयरन कहीं से मिल रहा है। तो अलग अलग देशों से जो है अलग अलग तत्व मिल रहे थे। तो इतने सारे अलग अलग नाम हो गए थे कि अगर मान लीजिए आपको कॉपर, अभी आप कहते हैं कॉपर मतलब तांबा, पटाख से पता है है ना? पोटेशियम पोटेशियम मतलब अच्छा हाँ एक पोटेशियम के की बात कर रहे हैं, ठीक है? लेकिन यही पोटेशियम को कहीं कुछ कोई किसी और देश में, किसी और भाषा में कुछ और कहते हैं। तो इन सब कंफ्यूजन्स को दूर करने के लिए और पूरे वर्ल्ड में एक लैंग्वेज, साइंस के लिए एक लैंग्वेज और एक फिगर, ठीक है, एक सिंबल बनाने के लिए जो है ऐसी संस्थाओं का गठन हुआ। आईयूपीएसी केमिस्ट्री की एक संस्था है, केमिस्ट्री के लिए के फ़ील्ड में काम करती है, ठीक है। ऐसे ही बायोलॉजी में होता है, ठीक है। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर आपने पढ़ा है ना कि हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का नाम होता है, ठीक है। स्पीसीज और जीनस लिखा रहता है, जैसे होमोसेपियंस इंसानों के लिए होता है, ठीक है। ऐसे ही ताकि जो है जो ये भ्रम की स्थिति है वो कहीं पैदा ना हो और जो भी साइंटिस्ट हैं जिस फ़ील्ड में भी काम करते हैं, जो भी लोग हैं, जब पूरे वर्ल्ड में कहीं भी ट्रैवल करें तो अगर वो कॉपर बोले तो कॉपर मतलब वहाँ पे लोकल जो भी बोलते हैं, पर जो साइंस का बच्चा वो कॉपर समझ जाए कि हाँ ये किसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए जो है आईयूपीएसी का जो है गठन किया गया और आईयूपीएसी का इंग्लिश में होता है international union of pure and applied chemistry, ठीक है। इसी को शॉर्टकट में कहते हैं आई यू पी ए सी, ठीक है। इसका काम होता है तत्वों के नामों को, ठीक है, उनके प्रतीकों को और मात्रकों को स्वीकृति देना, ठीक है। और इस आईयूपीएसी के हिसाब से जो तत्वों के नाम रखे जाते हैं वो बेसिकली एक या दो अक्षर से बने होते हैं, वो भी किस भाषा के, अंग्रेजी भाषा के, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल ले लीजिए, और हमेशा पहला अक्षर कैपिटल रहेगा और दूसरा अक्षर स्मॉल रहेगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन को हम कैसे लिखते हैं, उसकी स्पेलिंग क्या होती है, H Y D R O G N, hydrogen, ठीक है। तो हाइड्रोजन का जब नाम रखा गया तो इसमें से इसका सिर्फ पहला अक्षर लिया गया, ठीक है, और वो क्या था, एच, ठीक है। तो दुनिया में आप कहीं भी जाएँगे और आप किसी भी साइंस के बच्चे से पूछेंगे और आपने सिर्फ एच लिख दिया तो समझ जाएगा कि यहाँ पे हाइड्रोजन की बात हो रही है, चाहे वो इटली का हो, चाहे वो वेस्ट इंडीज़ का हो, कहीं का भी हो दुनिया में, है ना, चाहे वो तमिलनाडु का हो, है ना, उसे पता है कि एच मतलब क्या होता है, हाइड्रोजन। और हमेशा बड़ा अक्षर, सॉरी पहला अक्षर जो है बड़े में रहेगा, मतलब कैपिटल में रहेगा। ऐसे ही आप ऑक्सीजन जानते हैं ना, क्या होता है ऑक्सीजन, ये होता है। तो इसका क्या मात्रक हो गया? ओ, ठीक है, समझ में आ गया। ठीक इसी प्रकार से एल्युमिनियम, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एल्युमिनियम, एल्युमिनियम जो है वो दो अक्षर से इसका मिलकर मात्रक बनाया गया है। स्टार्टिंग के ये दो अक्षरों को ले लिया गया है, ठीक है, ए और एल, इससे मिलके बना एल्युमिनियम। तो कभी भी आप अगर ए और एल लिखते हैं खाली चिपका चिपका के ए और एल, ये नहीं कि ए यहाँ लिखे हैं और एल इतनी दूर लिख दी है लंदन में, तो ऐसा नहीं है ना, बगल बगल, ठीक है। तो फिर जो है इसे एल्युमिनियम पढ़ा जाएगा, ठीक है। ये नहीं कि आप ए कैपिटल और एल कैपिटल, ये गलत है, ये एल्युमिनियम का सिंबल नहीं है। या फिर पहला अक्षर छोटा दूसरा अक्षर बड़ा, ये भी गलत है। पहला अक्षर छोटा दूसरा भी छोटा, ये नहीं कि मन कर रहा है स्मॉल्स में लिखा सब स्मॉल में, ये भी गलत है, इसे एल्युमिनियम नहीं कहेंगे, ठीक है। एल्युमिनियम का क्या प्रतीक है? ए एल ही है, लेकिन हमेशा पहला अक्षर बड़ा रहेगा और दूसरा अक्षर हमेशा और हमेशा छोटा रहेगा, ठीक है। समझ में आ गया। जैसे क्लोरीन होगा, ठीक है, क्लोरीन, ठीक है, क्लोरीन में सी, इसके सॉरी सी और एल, ठीक है, समझ में आ गया, सी और एल, तो सी बड़ा और एल छोटा। अब जैसे कोबाल्ट हो गया, कोबाल्ट, ठीक है, तो कोबाल्ट में यहाँ से सी बड़ा और ओ छोटा, ठीक है, एक सेकेंड, सी बड़ा और ओ छोटा, ये आपके कोबाल्ट का क्या है, सिंबल है, ठीक है। ये नहीं कि सी छोटा और ओ बड़ा, गलत, बिल्कुल गलत। या सी बड़ा और ओ बड़ा, ये गलत। ये पता है क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। देखा, सिर्फ सिंबल में छोटा बड़ा चेंज करने से पूरा फॉर्मूला ही बदल गया, ठीक है। यहाँ ओ छोटा लिखा हुआ है तो ये कोबाल्ट है, और यहाँ पे दोनों बड़े कर दिए, कैपिटल में कर दिया तो कार्बन मोनोऑक्साइड बन गया। इसलिए बहुत ध्यान देना रहता है, ठीक है। तो ये एक अलग केमिकल बन गया, लेकिन तत्वों का नाम, नाम, नामांकन जो है वो एक बड़ा और एक छोटा लेटर से ही करते हैं, ठीक है। समझ में आ गया तत्वों का नाम कैसे लिखते हैं। यहाँ पर आपके बुक में कुछ तत्वों के नाम लिखे गए हैं, कहाँ गए, हाँ ये रहा, यहाँ पे कुछ तत्वों के नाम जो है लैटिन और जर्मन यानी कि ग्रीक भाषा से लिए गए हैं, ठीक है। जैसे आयरन है ना, अब आयरन को कैसे लिखते हैं? Iron I R O N, तो लगता है चलो इसका तो सिंबल या तो I R होगा या आई ओ होगा या I N होगा, है ना, लेकिन इसमें से कोई भी नहीं है, ठीक है। क्या सिंबल होता है आयरन का? आयरन को हम हमेशा एफ ई लिखते हैं, एकदम उल्टा। ऐसा क्यों? क्योंकि ये इसका नाम जो है लैटिन भाषा से लिया गया है और लैटिन भाषा में आयरन को क्या कहते हैं पता है? फेरम। फेरम, आयरन को फेरम कहते हैं, इसलिए इसका एफ ही लिया गया, ठीक है, समझ में आ गया। ठीक इसी तरह से सोडियम है ना, सोडियम, सोडियम, सोडियम का सिंबल क्या होता है? एन ए। लेकिन नाम से क्या लग रहा है कि या तो एस ओ रहेगा या एस डी। सोडियम का नाम भाई एस से होना चाहिए ना। जनरली iupac क्या कहता है कि हम पहला अक्षर लेते हैं और वो बड़े में और दूसरा अक्षर कुछ भी हो सकता है छोटे में, लेकिन इसका नाम क्या है? एन ए, बिल्कुल अलग। ऐसा इसलिए कि जो सोडियम है, ठीक है, इसको जो है, इसको जो है लैटिन भाषा में नाइट्रियम कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं? नाइट्रियम। तो नाइट्रियम कहते हैं, इसलिए इसका नाम क्या पड़ा, इसका सिंबल क्या पड़ा? एन ए। ठीक वैसे ही आपका पोटेशियम होता है, ठीक है, पोटेशियम की स्पेलिंग क्या है? पी से है, सिंबल क्या होना चाहिए? पी से स्टार्ट, लेकिन होता क्या है पोटेशियम का सिंबल? के से। क्यों के से? क्योंकि पोटेशियम को लैटिन भाषा में केलियम कहते हैं। क्या कहते हैं? केलियम, इसीलिए यहाँ पे के से स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो कुछ कुछ ऐसे भी आपको तत्व मिलेंगे जिनका जो सिंबल है, जो प्रतीक है, वो उनके स्पेलिंग से मैच नहीं करता है, क्योंकि उनका जो सिंबल है वो दूसरे भाषाओं से, लैटिन या जर्मन भाषाओं से लिया गया है, ठीक है। और बाकी सभी का जो है आपका सिंबल जो है स्पेलिंग से मैच करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ तत्वों के प्रतीक दिए गए हैं, हम देखते हैं, इसे याद करने की जरूरत नहीं है, प्रैक्टिस करते करते आपको आ जाएगा, ठीक है। एल्यूमिनियम का ए एल, आर्गन ए आर, ठीक है, barium B A, boron B, और ब्रोमीन को देखिए लिखते हैं B R O M I N E, bromine, इसका हो गया B R, calcium C A, carbon C, chlorine C L, cobalt C O, copper C U, fluorine F, स्वर्ण या गोल्ड इसको ए यू कहते हैं। ए यू क्यों? तो ये जो गोल्ड है इसको ए यू लिया गया क्योंकि ये लैटिन भाषा के ऑरम से लिया गया है। लैटिन भाषा में गोल्ड को जो है ऑरम कहते हैं, इसीलिए गोल्ड का जो सिंबल है वो ए यू है, ठीक है, समझ में आ गया।
हाइड्रोजन को एच, आयोडीन को आई, आयरन को एफ़ ई, सीसे को पीबी, लेड, ठीक है, magnesium M G, neon N E। इसी तरह से आपको यहाँ पे भी बहुत सारे प्रतीक देखने को मिल जाएँगे। आप इन सभी प्रतीकों को ध्यान से पढ़ लीजिएगा, इसे याद करने की ज़रूरत नहीं है। और कल हम पढ़ेंगे परमाणु द्रव्यमान, ठीक है।